मदद करेंगे जी भाई, मैं एक नमबर एक से अगर कोई सवाल हो तो करें मेरा नाम है त्रीविक रमदास पालक है मैं नोकरी करता हूँ यहाँ पर एक हाड़वेर और प्लावड के दुकान में मैं आपका भूत बार प्रवचन ट्यवी पर देख चुका हूँ बहुत आनन्द भी आता है अक्सर आपका जो प्रवचन रहता है जो हिंदू का जो आता है आप वेदों से देते हैं यानि जो भी वेदों से कंपाइंजन करते हैं लेकिन हमारे जो वेड है वो आकसर जो है वो स्वर्ग यानि जन्नप तक ज्यादा करके ये करते हैं लेकिन उसके आगए अगर हिंदु में अगर हम लोग जाएंगे अगर सही में हिंदु भी नहीं बोलते हम सानातन धर्म कहते हैं जैसे आपने अभी व्यक्रा किया था नदी के पारक के हिंदू उसको कह जाता है तो हम तो सानातन धर्म से है तो सानातन धर्म में हमारा जो आता है तो भगवत गीता जैसे आपके अंदर जो यह है जैसे बाइबल का अपनी इसलम का यह है कुरान है तो इसी तरह हमारा भगवत गीता है और जो भगवान के बारे मे जानना है यानि अल्ला के बारे में जानना है तो अगर हमारा है तो भागवतम है तो भागवतम से हम लोग हमारा चलता है सब कुछ अगर यह है वेद तो हमको सुर्ख तक जाने के लिए है लेकिन हमारा जो भागवतम है वो अल्ला तक जाने के पोच्छ तक है यानि अल्ला को आपका प्रोवचन मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा कि आपने जो लिखा गाया और किताब के मुताबिद चले तो बहुत आदमी सुके रहता है बाकी तो मैं और कुछ सवल तो कुछ परसनल पूछना चाहता हूँ बाद में आपको मिलके सबक पूछूंगा सबके सामने नहीं पूछ सकता लेकिन आपका प्रोवचन सुनके मुझे बहुत आनन्दा है हमारे हिंदू भाई ने कहा है कि वो काफी मेरे तक्री देखते है तीवी पे और प्रसन होते है खुससां जब मैं हिंदू धर्म के बारे में कहता हूँ और वो कहते हैं कि वो सनातन धर्म को मानते है और सनातन धर्म में भी आपको शायद यह पता होगा कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है वेध है बगवत गीता सनातन धन करिशना इसकौन मैं गया था एक बार कलकता में और कलकता में तक्रीर थी मेरी उस वक्ट बारिश आती है बारिश तो हो गई लेकिन मेरे साथ आने वालते इसकॉन के हेड कलकता के हम लोग दोनों जाते हैं एक वैन में वैनिटी वैन मतलब जो बड़े मैधान में यहाँ तो माशाला मैधान के बादों में काफी बिल्डिंग है तो बड़े मैधान में प्रोग्राम होता है तो कोई green room नहीं होता है तो क्या करता है मैंन लेके आते है बस इसमें make-up room या आराम करने के लिए condition होता है तो मैंस कौन के head के साथ में बेटाता है तो उन्हें वो ही बात कहीं जो आपने कहा हमाले सबसे अवल है भगवद गीता मैंने बोला ठीक है और कहें का वेद भी ठीक है तो मैंने पूछा ये भगवद गीता हिंदू धरब में दो किसम की किताब है एक है शूति एक है स्मृति शूति मतलब जो भगवान की भीजी हुई किताब वेद और उपनिशत उसने का बिल्कुल सही स्मृति किसे कहते तो उसने कहने लगा स्मृति कहते वो जो आदमी की लिखिवी किताब है मिसाल के तौर पर मनू स्मृति तो मैंने पूछा ये रामायनौ महाबरत क्या है तो उसने कहा ये है स्मृति बेशक बिल्कुल सही जवाब था मैं भी ताले बेल मूँ तो मैंने पूचा बिल्कुल सही कहते हैं उपर आती है शृती वेदा और उपनिशद स्मिती मतलब दूसरी किताबे मनुस्मिती, इतिहास मैंने पूचा यह माबारत क्या इतिहास है तो मैंने उसे पूचा गुरु जी यह बात मेरे इल्म के हिसाब से भगवत गीता एक हिस्सा है माबारत का अट्रा चैप्टर का सही है अरे बिल्कुल सही है आप बहुत इल्म लगते हैं मेला बेशा तो जब भगवत गीता माबारत का हिस्सा है तो माबारत स्मिती है के शुदी है तो पुंति अपर के नीजे तो ब supply हाँ आपके पाद दिल्म है ना इसलिए आप जानते हैं हम लोग को कहते हैं भगवत उचिए है लेकिन हम सही कहते हैं यह भगवत गीता वेद का निचोड है निचोड है लेकिन वेद उपर है ऊदा की किताब है बगवत गीता इनसान की लिखी है किसके दर ये? स्कॉलर्स के तापके इसकॉन के गुरू भी कहेंगे हो लेकिन आप आम आदमी हैं आप शायद ये पेचिदा चीदे को जानते नहीं हम तालिब इल्म है मैं स्कॉलर्र नहीं हूँ तालिब इल्मू तकाइबल मजहिब का इस्लाम एन कंपाइटिव लिजिन का तो मैं कहूंगा अगर वेद और भगवत गीता में टक्रावे किसकी बात मानेंगे? तो बहुत आम गुर्पे तो हम कहते हैं भगवत गीता उपर है लेकिन आप सही कहते हैं क्या दिल में? तो मैं यह कहता हूँ गुरू जी से आपके संग से के आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदूों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर में सरिफ ब्रहम्मन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों? बाकी लोग नहीं पढ़ सकते है वेच वेद शूद्रा नहीं पढ़ सकता है क्यों? हमारे मदब में उच निच नहीं है काला या सफेद, अमीर या गरीब, राजा या फखीर, पुरान पढ़ सकता है नमास के लिए जब उस इश्वर की हम अबादत करते है जब खड़े होते हैं नमास के लिए कंदे ते कंदा मिला के करते हैं चाहिए वो फकीर या अमीर या गरीब, फकीर या राजा साथ में खड़ा है तो कंदे ते कंदे मिला के खड़ा होता है और आप याज दीकेंगे और मैं अलभी जो गया हूँ अंशाललہ उनकी सेक्रीडी रहती है अब सेक्रीडी हर जाथी है आप साथ में तो साथ में अलभी इनमीर या खड़ेब, आमीर या गरीब, काला या सद, यकसा है तो मैं यह कहना चाहता हूँ अब बिल्कु सही कह रहे थे कि वेद स्वर्ग की बात करता है लेकिन खुदा की बात भी करता है भगवत गीता में भी स्वर्ग की बात लिखा है खुदा का भी लिखा है आप बोले अल्ला के करीब आने के लिए भगवत गीता सही है बराबर यह नहीं कही रहा हूँ कि वेदों में नहीं कहा है वेदों में भूत आखरी आखरी में आता है लेकिन जो भगवत गीता जो है वो डायरेक्ट भगवान हुआ चाहिए यानि आल्ला ने कहा हुआ ऐसा है तो इसके लिए अभी वेद तो स प्रांस्कृत में है वो पड़ नहीं सकते हैं लेकिन जो भगवद गीता है बहुत सारी इसमें ट्रांसलेशन हो गई लिए और जो भगवद गीता है बहुत सारे आदमी ने लिखी हुए गरवन 200-300 लोगों ने लिखी है आपने अपने इसाब से बिल्कुल सही कहा लेकिन इस इसके लिए उसका लिखा हुआ है आज इटीज भगवद गीता आपके स्वामी प्रभू पदा बराबर येस प्रभू पदा इनसानी थे ना इनसानी थे ना मैं किदर ना बोल रहा हूँ ये हमारा कुरान जो है ना डायरेक्ट अल्ला की तरफ से नाम हम्मद ने लिखा है जैसे वग्ध जाने लगे बदलते के अब बिल्कुल सही के तिनसो किसम की किताब है बायबल स्रेक्डों किसम हमारे आयरेफ में दोसो किसम की बायबल है अब किसमे मानेंगें कुरान आपलो कोई भी कुरान नो इंडिया में, अमेरिका में, यूके में, हिंदुस्तान में, पुना में, हूब हो वही है, एक लख की बात दूर रही, आ की मातरा, ई की मातरा, जबर जेर, पेश वो भी फरक नहीं है, फत्ता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है, औरिजनल कुरान में तो फत्ता दम्मा कसरा थाने, लेकि जब निचोड होता है वो असली फल से वंटडिक करें तो फल और एहमें मैं बिलकुल मानता हूं स्वामी पगुपदा मानते हैं कि भगवत गीता क्या है वेद का निचोड़े और वो कहते हैं मैं भी पढ़ चुका हूं आपकी भगवत गीता आज़िटिज पढ़ चुका हू वो गलत खुदाओं के पीशे भागता है आपकी भगवत गीता में लेकर आए दिटिस में और उसका अगर प्रिफेस पड़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेद है वो गाई है बोश से गाई है और क्रिश्टन क्या है दूद निकालने वारा इंसान और दूद क्या है भगवत गीता है सभी कह रहा हूं के ने प्रिफेस में लिखे लिए कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका डांस्टेशन पसंदे अक्सर हमारे हमाँ भी माशालाः पचास से ज्यादा भगवत गीता है मैं लेकिन स्वामी प्रभू पदा के गीता को भसंद करता हूँ अच्छी गीता है इसलिए मैं प्रिफेस कह रहा हूँ लेकिन उसमें भी लिखा हूआ है उसके अंदर भी वो निचोड़े वेत का निचोड़े लेकिन निचोड़ मतलब नहीं कि असल फल को गाई को छोड़ देंगे गाई चले जाएंगी तो दूद क्या करेंगे आप गाई रहेंगी तो दूद मिलते रहेंगा ना दूद को लेंगे गाई को मार देंगे दूद आपके खतम हो जाएंगा भाई गाई को जिन्दा रखो रोज दूद लो बराबर के ने दूतरे बच्चे पैदा करेंगे गाये लेकिन तो गाये को मत छोड़िए इस से हमें पता लगता है उसमें लिखा हुआ है आपके वेद में लिखा हुआ है कि और एक पैगंबर आने वाला है आपकी भगवत गिता में लिखा है आउतार आउतार की सही मानी आपको मिलेंगा वेश से उसमें पता चलते हैं जिसमें कहते हैं पैगंबर आखरी पैगंबर आखरी आउतार कौन है कलकी आउतार अगर आप भगवत गिता में मानते अगर आप वेद में मानते आपको आखरी आतार कल्किया उतार में मानना ही बढ़ेगा पिर ही आप कहा सकते मैं असल भक तूँ बगवध सीता का आने वाला है उसमें लिखा था कल्किया उतार की मा के नाम क्या है? सुमती सुमती की बानी ben अमिन मम्मद صلی اللہ علیہ وسلم के वालदा का नाम था आमिन उसमें लिखा है कल की अउतार चैप्टर नमबर अभी हवाला भी दे रहा हूं में टाइम मिल रहा है ना कल की अउतार चैप्टर नमबर दो वर्ष नमबर पांच श्लोक नमबर पांच साथ नौ ग्यारा पंद्रा इसमें लिखा है कि उसके वालद का नाम है विश्नु यास विश्नु यास मतलब खुदा का बंदा अरिभी में तरजमा करेंगा अब्दुल्ला मम्मद صلی اللہ علु के वालद का नाम था अब्दुल्ला उसमें लिखा है वह इसी जगह में पैदा होंगे जो अमन की जगह है हम मानते हैं कि मक्का एक अमन की जगह है उसमें लिखा है कि वह उस फैमिली में पैदा होंगे जो उस इलाके के अमीर होंगे हम जानते हैं कि खुरेश के फैमिली में पैदा हुई ते हममस صلی اللہ علیہ وسلم के थे जो हज़रत अबुबकर, हज़रत अमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, मैं लाभी फिल्युद्धे मौल, अल्ला ताला की रह्मा सब पे हो, किसके बार में दिकर करें, उनको सबसे पहली जो वही आएंगी, वह आएंगी एक गार के अंदर, हम जानते हैं, मौल, सबसे पहली वही आएंगार हिरा में फिर वो करेंगे हिजरत, नौत के तरफ फिर से वापिस आएंगे, मौल, सबसे हिजरत की मदीना जो नौत के अपर है, फिर से वापिस है, मैं तो एक घंटा सिर्फ तसकिरा कर सकता हूं, मौल, सबसे हिंदु धर में, वक्त नहीं है, वो यह पुछना चाहता हूं, आप मानते हैं कैसकल के अतार में, आप मानते हैं, मौल, सबसे आखरी पैगंबर है, मैं तो कुरान तीन बार पड़ा हूं साब, मैं तो मानता हूं कुरान को मानना सिर्फ जरूरी ने अमल करना जरूरी है मैं कहूंगा मैं खुदा को मानता हूं खुदा की बात पर अमल ना करता हूं तो बेकार है मैं कहता हूं मैं मेरे वालिद से बहुत मुपत करता हूं वालिद की बेज़ती करता हूं वालिद की बात में मानता हूं वालि लिखा हुआ खुदा ने उसके उपř आमल करना चाहिए तो मैं अपने इससे आमल करता ही हूँ जो कुछ यह पार ही है नहीं को यह ऐखिह करता है कि आरेने कोी ऐते हैं मेरे लिये यह उह छाल आदे कैरें आप सब्सक्राद है मैं यह जानता हूं सनाता धर्म के बारे में जानता हूं पहले स्टेज में आप पास कर चुके एखोदा में माझने बिल्कुल सही रहना चाहता हूं कि उस खुडा के और पांफ पैजंबर आकरी पैजंबर में आप मांनते हमिए милли Words यह मेरा सवाल है यह सब के लिए यह ना बिल्कुल सभी कोई एक मजब का थोड़ी रहता है गुरू तो सब के रहा रहता है वो एक मजब का थोड़ी गुरू रहता है कि वो एक मजब के लिए हो सब मजब के लिए गुरू रहता तो मानता ही मैं उसको बिल्कुल सभी लेकिन यह कहना कि सब मज जब यक्सा है हूब भूँ, ये सएई नहीं यक्सानित है इसलिए मैंने का, यक्सानित प्रम करो, आप बोलेंगे, मैं सब हिंदू चीज़ पर अमल करूँ का, क्ई हिंदू जाते बुदपरिस्ति करने के लिए, आपने करते हैं अच्छी बात है अल्हम्दलिल्ला इसलिए मैं आपको कॉंग्राइजिनेट करता हूँ आप बुद्परस्ती नहीं करता हूँ आप अगर मुहम्म्मत को आखरी पैगंब मनते है तो उसके पैगाम पे अमल करना ज़रूरी रहे पुद्परस्ता दे करना जरूरी वक्राइजिनेग ये अगर मैं नहीं मतने पैज़ने दरूरी वरूरी उत्टा है कि अपने मन से खुदा की बात तो आखरी पैगाम में खुरान शरीफ और आखरी पैगंबर मुहम्मद में मानना ज़रूरी है फिर ही आप सही तरीके से मधब को पैचान सकेंगे नए तुझ बोलनेगा आपको मुझे ये कहनत है था अभी बोल रहे हैं आमल करना चाहिए तो मैं मुवमिन बनने का पूरा कोशिश किया क्योंकि मैं मुवमिन का क्या रहता है वो तीन-चार इसमें सुन चुका हूँ मुवमिन का क्या रहता है मुवमिन का जो बता है था ना जो रिजन जो कैसा रहता है मुमिंट कैसा रहता है मैं इतना याद में जितना रखा हूं मैं जो भी यादे बोल दीजिए नो प्रॉब्लम जो कमिया में पूरी कर लूँगा नहीं नहीं जान दीजिए अगर दूसरे को भी कोच्चन पूछना है मैं आपको परसनेल मिलता हूँ बाद में अच्छा बाद में मिलेंगे स्टेज के बाद इंशाला हूँ ठीग है आडे कृष्णा कि तरफ से कोई अगर सवाल हो तो घर मुस्लिम बहनों को तरजी दी जाए उनको पहले मुका दिया जाए एलए मैं नेहर मनुझ रइजादा इंट इंटिया इंट अप्रणी बह डे ट्याल वस्लिम अव्यों भूल इंट न्याला है और मैं आपको पूल्या जाए भूलिम मैं पार्ण